Godfrey Phillips India के शेयरधारकों को डिविडेंड का तोहफा, हर शेयर पर मिलेंगे चवालीस रुपए। Godfrey Phillips इंडिया ने 27 मई 2023 को आयोजित अपनी बोर्ड की मीटिंग में 31 मार्च 2023 को समाप्त वित्तीय वर्ष के लिए 2200 फीसदी के फाइनल डिविडेंड की सिफारिश की है। इसके तहत शेयरधारकों को दो रुपए की फेस वैल्यू पर प्रति शेयर चवालीस रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। सिगरेट बनाने वाली company Godfrey Phillips India Godfrey Phillips India ने वित्त वर्ष 2022 से 23 की चौथी तिमाही के नतीजे जारी किए हैं। इसके साथ ही कंपनी ने अपने शेयरधारकों के लिए डिविडेंड की घोषणा भी की है। मार्च तिमाही में कंपनी का कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट छह दशमलव चार एक फीसदी बढ़कर एक सौ दस दशमलव पाँच चार करोड़ रुपए हो गया है। Godfrey Phillips इंडिया ने एक रेगुलेटरी फाइलिंग में कहा कि कंपनी ने पिछले वित्त वर्ष की जनवरी से मार्च तिमाही में एक सौ तीन दशमलव आठ आठ करोड़ रुपए का नेट प्रॉफिट कमाया था। डिविडेंड का ऐलान। Godfrey Phillips इंडिया ने 27 मई 2023 को आयोजित अपनी बोर्ड की मीटिंग में 31 मार्च 2023 को समाप्त वित्तीय वर्ष के लिए 2200 फीसदी के फाइनल डिविडेंड की सिफारिश की है। इसके तहत शेयरधारकों को दो रुपए की फेस वैल्यू पर प्रति शेयर चवालीस रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। हालांकि आगामी एनुअल जनरल मीटिंग में इसे अप्रूवल की जरूरत होगी। डिविडेंड का भुगतान घोषणा की तारीख से 30 दिनों के भीतर किया जाएगा। लाभांश के भुगतान की तारीख की सूचना सही समय में दी जाएगी। कैसे रहे तिमाही नतीजे? मार्च तिमाही में ऑपरेशन से कंपनी रेवेन्यू चौदह दशमलव तीन तीन फीसदी बढ़कर नौ सौ अड़सठ दशमलव चार शून्य करोड़ रुपए हो गया, जबकि पिछले वित्त वर्ष की इसी अवधि में यह आठ सौ छियालीस दशमलव नौ पाँच करोड़ रुपए था। Godfrey Phillips का कुल खर्च एफ वाई तेईस की चौथी तिमाही में सत्रह दशमलव आठ फीसदी बढ़कर आठ सौ उनहत्तर दशमलव शून्य एक करोड़ रुपए हो गया। पिछले साल की समान तिमाही में यह आंकड़ा सात सौ सैंतीस दशमलव सात दो करोड़ रुपए था। सिगरेट, तंबाकू और इससे जुड़े प्रोडक्ट्स से कंपनी का रेवेन्यू आठ सौ चौहत्तर दशमलव एक पाँच करोड़ रुपए रहा। रिटेल और संबंधित प्रोडक्ट्स से राजस्व पिछले वित्त वर्ष की चौथी तिमाही में तिरासी दशमलव पाँच दो करोड़ रुपए के मुकाबले एक सौ दशमलव नौ आठ करोड़ रुपए रहा। पूरे वित्त वर्ष में कैसा रहा प्रदर्शन? मार्च 2023 को समाप्त वित्तीय वर्ष में Godfrey Phillips इंडिया का नेट प्रॉफिट अड़तीस दशमलव पाँच दो फीसदी बढ़कर छह सौ छह दशमलव आठ दो करोड़ रुपए हो गया। इसने पिछले वित्त वर्ष में चार सौ अड़तीस दशमलव शून्य छह करोड़ रुपए का नेट प्रॉफिट दर्ज किया था। 2022 से 23 में ऑपरेशन से कंपनी का राजस्व चार हजार दो सौ सत्ताईस दशमलव सात सात करोड़ रुपए रहा। यह एक साल पहले की समान अवधि के तीन हजार एक सौ तिरानवे दशमलव तीन आठ करोड़ रुपए से बत्तीस दशमलव चार प्रतिशत अधिक है।
एक साल में बावन फीसदी रिटर्न। बीते शुक्रवार को Godfrey Phillips के शेयरों में दो दशमलव शून्य चार फीसदी की तेजी देखी गई और यह एक हजार आठ सौ तेरह दशमलव आठ पाँच रुपये के भाव पर बंद हुआ है। पिछले छह महीने में कंपनी के शेयरों का प्रदर्शन लगभग फ्लैट रहा है। हालांकि पिछले एक साल में यह स्टॉक बावन फीसदी चढ़ा है। इतना ही नहीं, पिछले तीन सालों में इसके निवेशकों को एक सौ तेरह फीसदी का मुनाफा हुआ है।